Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कान्हा जी के लिए ड्रेस। देखिए कितना इसका प्यारा लुक आ रहा है। ये नेवी ब्लू कलर है और इसमें शायद यह कैमरे में ब्लैक कलर आपको दिख रहा हो, लेकिन ये नेवी ब्लू कलर है। और इसके साथ हमने येलो का कलर कॉम्बिनेशन करा और ये हमने बहुत ही हल्की सी जो लेस आती है हमने वो यूज़ की है। और ये ड्रेस फ्रेंड्स हमने बनाई है तीन नंबर और चार नंबर कान्हा जी के लिए, लेकिन देखिए आप पाँच नंबर कान्हा जी को भी ये पहना सकते हैं। ये मेरे पाँच नंबर के कान्हा जी हैं, मैंने इनको देखिए ड्रेस बना के वीडियो के लास्ट में दिखा दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका लुक कितना अच्छा आ रहा है। ये तीन नंबर और चार नंबर को तो बहुत ही अच्छे से आ जाएगी। देखिए इनको भी बहुत अच्छे से आ रही है, बस थोड़ा सा इनको घेर छोटा है, जैसे हम घेर बड़ा पहनाना चाहते हैं तो ये छोटा रहेगा पाँच नंबर को, लेकिन अगर आप छोटे का घेर की ड्रेस पहनाते हैं तो कान्हा जी को पाँच नंबर को भी बहुत ही आसानी से आ जाएगा। देखिए इनका पीछे से भी बहुत अच्छे से कवर हो रहे हैं हमारे कान्हा जी। तो चलिए फ्रेंड्स, हम आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पर क्लिक कीजिए ताकि आपको मेरी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे, आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो चलिए फ्रेंड्स, बना लेते हैं हम कान्हा जी के ये बहुत ही खूबसूरत सा पोशाक। देखिए फ्रेंड्स, आज की ड्रेस बनाएंगे हम ये इस तरीके के ब्लू कलर के कपड़े से। और देखिए हमने इसकी लंबाई यहाँ पे देखिए यहाँ पे सत्रह इंच की है और ये हमने ऐसे दो पीस ले लिए हैं। इसकी हम यहाँ पे देख लेते हैं चौड़ाई, ये हमने तीन इंच की ली है फ्रेंड्स। इसके साथ हम इस तरीके का फैब्रिक यूज़ करेंगे। ये देखिए, हमें सबसे पहले क्या करना है, ये कपड़े की लंबाई हम येलो वाले की इसके बराबर लेंगे, मतलब टोटल हमारी चौंतीस इंच आएगी। सबसे पहले हमें क्या करना है, ये दोनों कपड़े ऐसे रखेंगे और इनको सीधा सीधा यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पे सिलाई लगानी है, दोनों पीस हमारे जुड़ जाएंगे। और जुड़ने के बाद हमें क्या करना है, ये वाला जो पीस है हमारा इसके ऊपर ऐसे रखते हुए सीधे सीधे सिलाई लगा लेनी है हमें यहाँ पे। तो चलिए हम सिलाई लगा लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे सिलाई लगा ली है और मैंने एक सिलाई ऊपर भी लगा ली जिससे कि हमारा कपड़ा अच्छे से एडजस्ट हो जाएगा यहाँ पे। अब देखिए हम इस तरीके की बहुत हल्की सी लेस होती है ये, इसको हम सीधा सीधा पूरी पट्टी पे इस तरीके से लगा देंगे और एक लेयर हम इसकी यहाँ भी लगा देंगे। एक इंच का आप नाप के निशान लगा सकते हैं। उसके बाद आप सीधी सीधी ऐसे करके दो लेयर लगाएंगे हम, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। सीधी सीधी पट्टी पे हमें ऐसे करके यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। तो चलिए हम सिलाई लगा लेते हैं इस पर। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे दो लेयर लगा ली है। अब हम इसकी देखिए किनारे की फिनिशिंग करेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, हम इस तरीके से डेढ़ इंच का कपड़ा ले लेंगे और इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे, यहाँ से ऐसे करके लगाएंगे, सीधी सीधी सिलाई लगाएंगे। और ये देखिए हमने एक्स्ट्रा थोड़ा सा यहाँ पे मार्जिन छोड़ा है, इसको इस तरीके से फोल्ड करके और इसको इस तरीके से सिल देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इतना सिलने के बाद ये जब हमारी पट्टी पलट के आएगी तो हम इसे आगे लाके इस तरीके से स्टिच कर देंगे। ये हमारी साइड लॉक हो जाएगी और हमारी सिलाई से फिनिशिंग भी आ जाएगी। तो चलिए हम दोनों साइड पे इसी तरीके से लॉक कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे किनारे को लॉक कर दिया। अब इसके बाद देखिए हमें यहाँ पे इस तरीके से प्लीट्स डालेंगे। ये देखिए इस तरीके से करते हुए हमें यहाँ पे प्लीट्स डालनी है पूरी पट्टी पे। बहुत इसका सुंदर लुक आएगा फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरीके से हमें करते हुए यहाँ पे प्लीट्स डालनी है, बहुत ही सुंदर इसका लुक आएगा। चलिए हम इस तरीके से पूरी पट्टी पे एक बार प्लीट डाल लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे प्लीट्स डाल ली है। हम इसकी कमर का हिस्सा देखिए नाप लेते हैं। ये देखिए, ये देखिए हमारी पाँच इंच की इसकी कमर का हिस्सा आ गया। अब हम इसकी कमर का हिस्से को फिनिश कर लेंगे। एक बार आप इस तरीके से हल्का सा इसको ड्रेस को सेट कर लीजिए। ये बिल्कुल यहाँ पे इसकी प्लीट सेट हो जाएंगी। आप चाहे तो इस पर प्रेस भी लगा सकते हैं हल्की सी। ये देखिए बहुत अच्छे से हमारी एक बार प्लीट सेट हो जाएंगी, बहुत सुंदर इसका लुक आएगा फ्रेंड्स। ये देखिए कितना प्यारा हमारा इसका लुक आ रहा है ड्रेस का। अब हम इसकी कमर को फिनिशिंग दे लेते हैं। कमर के हिस्से को फिनिशिंग देने के लिए हम कपड़ा ले लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे कपड़े को कट कर लिया है। ये देखिए हमने डेढ़ इंच का कम से कम यहाँ पे कपड़ा लिया है और इस कपड़े को हम क्या करेंगे, ड्रेस के उल्टी साइड इस तरीके से थोड़ा सा यहाँ से एक्स्ट्रा रखते हुए सीधे सीधे यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। पूरी पट्टी पे ऐसे हमें सिलाई लगानी है, तो चलिए हम सिलाई लगा लेते हैं पहले। चलिए सिलाई लगा लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे सिलाई लगा ली है और सिलाई लगाने के बाद देखिए ये कपड़ा हमें इस तरीके से आगे ला के फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद हम यहाँ पे ड्रेस में डोरी लगा देंगे, जिससे कि हमारी कान्हा जी को ड्रेस बनाने में बहुत अच्छी सी फिटिंग आ जाती है जब हम डोरी डाल के ड्रेस बनाते हैं। तो ये देखिए हमें ये कपड़ा इस तरीके से यहाँ पे ऐसे करके सिलाई लगा देनी है, बिल्कुल किनारी किनारी पे हमें यहाँ पे सिलाई लगानी है। थोड़ा डार्क कलर है तो कैमरे में अच्छे से कम दिखाई दे रहा होगा। ये देखिए बिल्कुल किनारी किनारी की पट्टी पे हमें यहाँ पे सिलाई लगानी है। तो चलिए हम सिलाई लगा लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे सिलाई लगा ली है और हमारा नेफा कितने अच्छे से बन के आ गया। और ये देखिए हमारी ड्रेस अभी हम लोग कान्हा जी को पहनाएंगे तो बहुत ही सुंदर इसका लुक आएगा। तो देखिए हमारा ड्रेस का घेरा तो तैयार हो गया। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे पट्टी ले ली है जो हमने ड्रेस में लगाई थी। इसको देखिए इधर से फोल्ड करेंगे थोड़ा सा और थोड़ा सा अंदर से दूसरी साइड को, और इस तरीके से फोल्ड करते हुए यहाँ पे हम सीधी सीधी सिलाई लगा देंगे पट्टी पे। चलिए हम इतना काम कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे सिलाई लगा ली पट्टी पे और हमने यहाँ पे लेस भी लगा ली है। मैं इसकी लंबाई आपको नाप के दिखा देती हूँ। देखिए हमारी ये साढ़े सात इंच की है और इसको अब हम यहाँ पे इस तरीके से कट कर लेंगे। आप कट करना चाहें तो ठीक है, नहीं तो आप इस तरीके से भी यहाँ पे सिल सकते हैं। देखिए इसको ऐसे करके हम यहाँ से तिरछी सी सिलाई मारेंगे तो हमारी ये इस तरीके से ओपन होके आ जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, ये देखिए इस तरीके से आ जाएगा। और अगर आपको इस तरीके से करने से दिक्कत हो तो आप इसको बीच में से कट कर लीजिए और कट करने के बाद इसे इस तरीके से सिल लीजिए। इतना सिलने के बाद हमें क्या करना है, ड्रेस के बिल्कुल सेंटर पॉइंट से हमें इसको अटैच कर देना है यहाँ से। ठीक है फ्रेंड्स, और यहाँ से हमें देखिए हल्का सा सिलाई लगानी है। यहाँ तक सिलाई लगा के यहाँ तक हमें जोड़ना है एक इंच तक। और इतना करने के बाद यहाँ पे हम सेंटर में इसको सिल देंगे। चलिए हम इतना काम कर लेते हैं फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे चोली को अटैच कर लिया है। अब आप चाहें तो इसमें हल्की सी डेकोरेशन और भी कर सकते हैं। जैसे हमारी ये हमने यहाँ पे चोली जोड़ी है, इसको आप इस तरीके से एक लेयर यहाँ पर भी, जहाँ से हमारा ये नेफा बनाया हमने, इसको भी सीधा सीधा सिल सकते हैं। देखिए यहाँ से ऐसे करके हम सीधा सीधा इसको सिल देंगे और भी सुंदर हमारा इसका लुक आ जाएगा। चलिए हम इतना भी कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे लेस की लेयर लगा ली और देखिए हमारी ड्रेस बिल्कुल बन के तैयार हो गई है। इसको हम देखिए इस तरीके से यहाँ से ऐसे करके और ऐसे काना को पहना देंगे। पीछे पीछे से जाके हमारी ये डोरी बन जाएगी और देखिए इसका बहुत ही खूबसूरत सा लुक आ जाएगा। बहुत सुंदर लगेगी ये ड्रेस। ये ड्रेस फ्रेंड्स हमने तीन नंबर और चार नंबर कान्हा जी के लिए पहनाई है, लेकिन आप ये पाँच नंबर कान्हा जी को भी पहना सकते हैं। मैं आपको पहना के दिखा देती हूँ। ये देखिए पाँच नंबर के कान्हा जी हैं हमारे, और इनको भी ये ड्रेस आप चाहेंगे तो पहना सकते हैं, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है कि नहीं आएगी। तीन नंबर, चार नंबर और पाँच नंबर। तीन नंबर और चार नंबर को तो बहुत अच्छे से आ ही जाएगी देखिए, लेकिन मैं पाँच नंबर कान्हा जी को भी पहना के आपको दिखा दे रही हूँ।
ये देखिए, हम डोरी जब बांधते हैं तो कान्हा जी को बहुत ही आसानी से पहना सकते हैं। डोरी वाली ड्रेस आप छोटे बड़े कान्हा जी को भी पहना के एक बार के लिए एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन अगर हम जॉइंट चोली बनाते हैं तो फिर कान्हा जी को जिसके लिए आप बनाएंगे उसी को वो ड्रेस आएगी। लेकिन इसमें डोरी वाली ड्रेस में यही फ़ायदा होता है कि एक तो फिटिंग बहुत अच्छे से आ जाती है, ऊपर से आप कान्हा जी को पहना सकते हैं, एक साइज़ तक ऊपर ही पहना सकते हैं। जैसे मैंने ये तीन नंबर और चार नंबर कान्हा जी को पहनाई है, देखिए हल्का सा इनको घेर छोटा है तो ये उनको भी बहुत अच्छे से आ रही है, देखिए। और तीन नंबर और चार नंबर कान्हा जी को तो ये ड्रेस बिल्कुल ही फिट आएगी फ्रेंड्स। तो आपको ये ड्रेस कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आपसे फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स ऐसी ही किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए राधे राधे।